मान लीजिए पहला तो नोड आ गया, राहु केतु में से कोई एक आ गया, तो अगर वो मैं एक साथ पे है तब तो दोनों ही आ गए, एक और सात पे। स्पेशली राहु अगर एक में चलेगा सात में केतु है तो वहां से एस्पेक्ट भी वो सातवें को कर रहा है, तो डबल मैलेफिक मान लीजिए आप। और सैटर्न और मार्स अगर ट्राइन में है या सैटर्न ट्राइन में है और मार्स चौथे घर से चौथी दृष्टि डाल रहा है, this house is completely blocked, शादी नहीं होगी। अगेन राहु केतु का एक्सिस है एक साथ में, सैटर्न ट्राइन में है या सैटर्न पांचवें में पढ़ के तीसरी दृष्टि दे रहा है, चौथे में पढ़ के मार्स जो है वो चौथी दृष्टि दे रहा है। इन दोनों की जो दृष्टियां हैं वो डिजायर है। अब दोनों को मैं अंतर करके दिखाता हूं। अगर ये ट्राइन में है, मान लीजिए Saturn is in trine to seventh house, eleventh में है, तो ये डिजायर नहीं है, परमानेंट कनेक्शन है ट्राइन का। मार्स मान लीजिए थर्ड हाउस में, तो ये परमानेंट कनेक्शन हो गया, क्योंकि ये तीन सात और ग्यारह आपस में बंधे हुए हैं ट्राइन में, Denial. अब इसी में अगर आप देखें कि मार्स को वहां से निकाल के तीन से मैं चार नंबर में लाता हूं, चौथी दृष्टि आ गई उनकी। अब ये Denial होगा या डिले होगा, उसके लिए दशा अंतरदशा को चेक करें। शादी के समय अगर दशा अंतरदशा मार्स की चल रही है तो उनकी डिजायर है कि इसको ब्लॉक कर दे, ब्लॉक कर देंगे। लेकिन चूंकि ये टेम्पररी है, ग्रह दृष्टि टेम्पररी होती है, you can go for remedy. नमस्कार दोस्तों, welcome to VR Astro. VR Astro में आपका स्वागत है। लेट्स कंटिन्यू आवर सीरीज जो रिलेशनशिप के ऊपर है। आपने अगर पीछे के दो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप उसको देख लें। पहले वीडियो में ग्रह और कार्मिक रिलेशनशिप पे बात की गई है, डिटेल में बताया गया है। सेकंड में लव मैरिज और arrange marriage, love marriage mostly, क्योंकि अगर वो छूट जाता है तो अरेंज मैरिज आप देख सकते हैं। इसके कॉम्बिनेशन बताए गए हैं। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है delay and denial, denial of the marriage. कैसे इस चीज को देखें कि delay है या Denial है। डिले और Denial के लिए सबसे पहले जैन बसीन साहब ने बराबर एक, एक मतलब कहीं पर उन्होंने कोट किया था, उसको बराबर रेफर करते हैं। सेपरेटिव प्लैनेट्स कौन है ये सेपरेटिव प्लैनेट्स? कौन कौन प्लैनेट्स हैं जो सेपरेटिव है? राहु केतु तो हम लेके चलते हैं एफ्लिक्शन के रूप में, सैटर्न है और मार्स है। ये जो है वो अच्छे प्लैनेट नहीं है when it comes to relationship, and alone they are capable of giving marriage. Alone ये खुद आपको मैरिज दे सकते हैं, रिलेशनशिप दे सकते हैं, लेकिन अगर एक से ज्यादा अगर एफ्लिक्शन होता है तो डिले और Denial की तरफ लेके जा सकते हैं। डिले और Denial में डी वन के अलावा डी नाइन का देखना बहुत जरूरी है कि मैरिज होगी, डिले होगी, Denial होगी, वो चीज देखना जरूरी है। तो जैसे मैंने चार प्लैनेट का नाम लिया, ये चार प्लैनेट या कोई ऐसा प्लैनेट एस्पेक्ट कर रहा हो जो कि पाप कर्तरी में हो, जो कि रेट्रो हो। देखिए रेट्रो का चेस्टा वाला बहुत होता है, रेट्रो है, एफ्लिक्शन में है और वो भी एस्पेक्ट कर गया तो वो मैलेफिक में काउंट होगा। कोई पाप कर्तरी में है, एस्पेक्ट कर रहा है, वो भी मैलेफिक में काउंट होगा। तो ये सारे वो प्लैनेट्स हैं और इसमें अगर दो या दो से ज्यादा प्लैनेट अगर एफ्लिक्ट करते हैं, अब किसको एफ्लिक्ट करते हैं? देखिए, एफ्लिक्शन अगर आपके पार्टनर की बात है, शादी की बात है, तो दो बहुत इंपॉर्टेंट है, seventh house and seventh lord. Seventh house और सेवेंथ लॉर्ड अगर एफ्लिक्टेड है या दोनों में से एक हेवली एफ्लिक्टेड है, तो या तो डिले होगा या शादी होगी ही नहीं। कम एफ्लिक्टेड है डिले होगा, ज्यादा एफ्लिक्टेड है Denial होगा। ये चीज आपको देखना है कि seventh house and seventh lord plus कारका। अगर आप लड़के के चार्ट में देख रहे हैं तो आप वीनस को देखें, लड़की के चार्ट में देख रहे हैं तो आप जुपिटर को देखें कि क्या वो कितने एफ्लिक्टेड है। प्लस उपपदा लग्ना का पोजीशन देखें। धारा कारक मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि धारा कारक से आपको मोस्ट ऑफ द टाइम जो पता चलता है वो पता चलता है कि आपका partner, so that could be business partner mostly. उपपदा लग्ना को आप देखें। मैं आपके आप, आपके साथ आज दो चार्ट शेयर करूंगा, एक में डिले और एक में Denial. उससे पहले मान लीजिए कि सेवेंथ हाउस, सेवेंथ लॉर्ड वहां पे है, या सेवेंथ हाउस जो है उसके ट्राइन में, मतलब तीन सात ग्यारह, तीन नंबर घर, सात नंबर घर और ग्यारह नंबर घर, इसमें दो या दो से ज्यादा मैलेफिक हैं, तीन अगर मैलेफिक हैं तो चांसेस ऑफ Denial. Denial में उसका कंफर्मेशन मैं भी आपको दिखा दूंगा। मान लीजिए पहला तो नोड आ गया, राहु केतु में से कोई एक आ गया, तो अगर वो मैं एक सात पे है तब तो दोनों ही आ गए, एक और सात पे। स्पेशली राहु अगर एक में चले गए, सात में केतु है, तो वहां से एस्पेक्ट भी वो सातवें को कर रहा है, तो डबल मैलेफिक मान लीजिए आप। और सैटर्न और मार्स अगर ट्राइन में है, या सैटर्न ट्राइन में है और मार्स चौथे घर से चौथी दृष्टि डाल रहा है, this house is completely blocked, शादी नहीं होगी। अगेन राहु केतु का एक्सिस है एक साथ में, सैटर्न ट्राइन में है, या सैटर्न पांचवें में पढ़ के तीसरी दृष्टि दे रहा है, चौथे में पढ़ के मार्स जो है वो चौथी दृष्टि दे रहा है। इन दोनों की जो दृष्टियां हैं वो डिजायर है। अब दोनों को मैं अंतर करके दिखाता हूं। अगर ये ट्राइन में है, मान लीजिए Saturn is in trine to seventh house, eleventh में है, तो ये डिजायर नहीं है, परमानेंट कनेक्शन है ट्राइन का। मार्स मान लीजिए थर्ड हाउस में है, तो ये परमानेंट कनेक्शन हो गया, क्योंकि ये तीन सात और ग्यारह आपस में बंधे हुए हैं ट्राइन में, Denial.
अब इसी में अगर आप देखें कि मार्स को वहां से निकाल के तीन से मैं चार नंबर में लाता हूं, चौथी दृष्टि आ गई उनकी। अब ये Denial होगा या Delay होगा, उसके लिए दशा अंतरदशा को चेक करें। शादी के समय अगर दशा अंतरदशा मार्स की चल रही है तो उनकी डिजायर है कि उसको ब्लॉक कर दे, ब्लॉक कर देंगे। लेकिन चूंकि ये टेम्पररी है, ग्रह दृष्टि टेम्पररी होती है, you can go for remedy. मान लीजिए मार्स फिर से तीन नंबर में लेके जाते हैं, मैं कालपुरुष को पकड़ लेता हूं, तीन नंबर में लेके जाते हैं और पांच नंबर में सैटर्न तीसरी दृष्टि दे रहा है, तब भी आप कहेंगे एक की तीसरी दृष्टि, एक ट्राइन में पड़ा हुआ, एक ऑलरेडी वहां पे प्लेनेट है, राहु केतु में से कोई एक, तब तो गया। अगेन इस केस में आप उस घर को मुक्त कर सकते हैं सैटर्न के थर्ड एस्पेक्ट से, रेमेडी देकर के ये काम कर जाएगा, क्योंकि ये ग्रह दृष्टि है। लेकिन अगर ये राशि दृष्टि होती, अब वो राशि दृष्टि कैसी होगी, मैंने पहले भी कितने वीडियो में राशि दृष्टि बताया। मान लीजिए कालपुरुष के चार्ट में हम सातवें घर को देख रहे हैं, तो ये कौन सी राशि होगी, चर राशि होगी, एक चार सात दस। राशि दृष्टि किसकी होगी उस पे, इस पे राशि दृष्टि जो आएगी वो स्थिर वाले की आएगी, जो बगल में स्थिर होता है उसकी नहीं आती है। तो सात के बगल में स्थिर कौन है, आठ है, उसको छोड़ दीजिए आप। उसके बाद जितने भी आपके ग्यारह नंबर है, दो नंबर है, पांच नंबर है, वहां से आएगा। तो अगर मार्स, अगर मान लीजिए सैटर्न पांच में ग्रह दृष्टि भी दे रहे हैं और वहां से राशि दृष्टि भी दे रहे हैं, इसका उपाय नहीं है, राशि दृष्टि परमानेंट है, परमानेंट ब्लॉक किए हुए। ग्रह दृष्टि है, रेमेडी से आप उसको मुक्त कर सकते हैं। इवन दो प्लैनेट ग्रह दृष्टि दिए हुए हैं, हाउस को ब्लॉक किए हुए, शादी नहीं हो रही है, आप रेमेडी दीजिए, दोनों अनब्लॉक कीजिए, शादी हो सकती है। लेकिन अगर राशि दृष्टि है या ट्राइन में है या सातवें घर से एस्पेक्ट कर रहे हैं, तीन मैलेफिक प्लैनेट है, सॉरी इवन दो मैलेफिक प्लैनेट स्ट्रांगली, राहु केतु और एक मान लीजिए उसमें सैटर्न आ गए और मार्स आ गए तो Denial, अगर एक आए तो दो प्लैनेट Delay, तीन प्लैनेट Denial. चलिए इसी प्रिंसिपल को मैं डी नाइन में भी इंप्लीमेंट करके कुछ नई चीजें डी नाइन में बताऊंगा। मैं चार्ट शेयर करता हूं, दो इंटरेस्टिंग चार्ट है जो मैंने आज निकाला है आप लोगों के जस्ट एजुकेशन पर्पस के लिए। ये जेरी ब्राउन है, जेरी ब्राउन जो है वो अमेरिकन पॉलिटिशियन, अमेरिकन पॉलिटिशियन है और इनका आप देख सकते हैं एस्ट्रो डेटा बैंक पे इनका पूरा डिटेल है। यहाँ पे जब मैं मैरिज सर्च कर रहा था तो इनकी जो है वो, इन्होंने शादी नहीं करी, थर्टीज में पैदा हुए, ये शादी नहीं करी और पॉलिटिक्स में आ गए। फिर दो हज़ार पाँच में जाके सड़सठ साल की उम्र में इन्होंने शादी करी। अब Delay मतलब ये Delay है, ये हालत आप Delay की देख लीजिए कि भाई थर्टीज में पैदा हुआ व्यक्ति जो है वो दो हज़ार पाँच में शादी कर रहा है।
तो और रिलेशनशिप में थे ही, ऐसा नहीं कि रिलेशनशिप में नहीं थे। इनके चार्ट को देखते हैं, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस, seventh April nineteen thirty eight, twelve thirty four, California का इनका जन्म है। अगर आप इनके लग्ना को देखें तो कैंसर लग्ना है और जेमिनाई मून साइन है। शादी होनी भाई, सेवेंथ हाउस हम लोग देख रहे हैं और सेवेंथ लॉर्ड पकड़ेंगे क्योंकि स्पाउस को आना है, अफ्लिक्शन होगा तो नहीं आ पाएगी। एक तो केतु जो है वो ट्राइन में है, पहला अगर आप देखेंगे तो। दूसरा आप देखें इसके लॉर्ड को सैटर्न, सैटर्न राहु उनको देख रहे हैं। एक तो खुद ही वो मैलेफिक है, सन के साथ है तो उनकी स्थिति खराब है, ठीक है, और राहु की दृष्टि है। लेकिन उससे भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है यहां पे, सैटर्न और जुपिटर में एक्सचेंज है, सैटर्न और जुपिटर में एक्सचेंज है। और मैंने कहा था कि एट्थ हाउस, सिक्स्थ हाउस ये अच्छे घर नहीं होते हैं। अगर उपपदा लगना ऐसे में दिख जाए तो एक क्लियर कट इंडिकेशन होता है कि या तो शादी डिले होगी, Denial होगी, या शादी के बाद इश्यूज आएंगे। तो यहां सेवेंथ लॉर्ड की स्थिति देख रहे हैं कि लॉर्ड जो है एक्सचेंज में है, वो एट्थ में आ जाएगा। सन और सैटर्न साथ में यहाँ पे थे तो पहली यहाँ पे आप देखिए एफ्लिक्शन एक तरह का है क्योंकि दोनों साथ में they are not good. Rahu के ट्राइन में है, and then there is an exchange, exchange करके एट्थ हाउस में आ रहे हैं। ये सारी एनर्जी कैरी करके और तब एट्थ हाउस में आ रहे हैं। ऐसा नहीं कि एट्थ हाउस में वो पूरी एनर्जी कैरी करके तब एट्थ हाउस में आ रहे हैं। This is the clear cut indication कि देयर विल बी डिले, क्योंकि हेवीली एफ्लिक्टेड नहीं है, स्टिल ओनली टू प्लैनेट्स। एक तो खुद ही है सैटर्न, लेकिन वो लॉर्ड है तो एफ्लिक्शन नहीं माना जाएगा क्योंकि सैटर्न जो है वो प्रेम करता है और वो चाहता है कि उसी से शादी करे। और जब जैसा मैंने ये यहाँ पे अगर आप पढ़ेंगे तो he will first time long time girlfriend, the bride to be his long time girlfriend. तो अगर पिछले वीडियो में आप सुनेंगे, फर्स्ट वीडियो में, तो मैंने कहा था कि सैटर्न की वो खासियत है, भाई प्रेम किया है तो आप ही के नाम के साथ जिएंगे और आप ही के नाम के साथ मरेंगे, मोस्ट ऑफ द केसेस जब तक अफ्लिक्शन ना हो। तो यहां आप देख रहे हैं कि वो सैटर्न लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में, चूंकि एक प्लैनेट ही देख रहा है, राहु उनके ट्राइन में है और वो एक्सचेंज कर ले रहा है, फिर अपने घर में आ रहे हैं और जो रिलेशनशिप उनका बना हुआ था उसको वो सस्टेन करा रहे हैं। तो आफ्टर लॉन्ग पीरियड 67-68 में इनकी शादी हो गई, क्योंकि यहां सिर्फ दो ही प्लैनेट है, अगर दो से ज्यादा होते तो Denial हो जाती। उसके लिए हमें चार्ट देखना होगा सुसेन का। सुसेन जो है वो स्कॉटिश सिंगर है। जब मैंने इनका सर्च किया, जस्ट टू, आप अगर देखें, नेवर मैरिड, lived with her parent. तो ये सिंगर थी, इन्होंने कभी शादी नहीं करी। मैं इनका चार्ट ओपन करता हूं। यहां अगर आप चार्ट देखेंगे तो इनका जन्म जो है फर्स्ट अप्रैल 1961, नौ बज के पचास मिनट स्कॉटलैंड में हुआ। और इनका जो लगना है वो जेमिनाई है, मिथुन। मार्स वहां बैठे हुए हैं। Look at the seventh lord. Seventh lord अगर आप देखें सेवेंथ लॉर्ड को, तो seventh lord again in eighth house, और किसके साथ है भाई? एट्थ लॉर्ड के साथ है। एट्थ लॉर्ड के साथ होना, सिक्स एट ट्वेल्व के साथ होना अपने आप चैलेंजेस दिखाते हैं। तो एक तो एट्थ हाउस में चले गए पहला, सैटर्न आ गए दूसरा, और मार्स की आठवीं दृष्टि है तीसरा, marriage Denial. क्वेश्चन आता है कि क्या इतने से कंफर्मेशन ले सकते हैं? नहीं, we have to look at D nine. तो हम लोग फिर से ब्राउन पे चलते हैं, जेरी ब्राउन पे। उनके डी नाइन के सेवेंथ हाउस को इवेलुएट करते हैं। सेवेंथ हाउस वैसा कोई मेजर एफ्लिक्शन नहीं दिख रहा है, रादर जुपिटर लग्न में बैठ करके और देख रहे हैं, दैट्स अ गुड थिंग। और ओनर जो है हाउस लॉर्ड, वो आठ मतलब सेकंड हाउस में सैटर्न के साथ है, सैटर्न उनके उच्चनाथ है, ठीक है, they don't go well together, but उच्चनाथ के साथ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां हेवली एफ्लिक्शन या एफ्लिक्शन नहीं है जिसकी वजह से इस व्यक्ति ने सड़सठ साल की उम्र में शादी करी। लेकिन जब हम सुसन का चार्ट देखते हैं तो सुसन के चार्ट में आप जब डी नाइन देखेंगे तो डी नाइन में सेवेंथ लॉर्ड, दो लॉर्ड हैं टॉरस के। मैंने कितनी बार ये कहा है कि जो मैं फॉलो करता हूं उसमें दो लॉर्ड लेके चलते हैं, मून और Venus, primary Venus, secondary moon. Venus अपने से एक घर पीछे, that too retro, with Mars and Mercury, Mercury being the eighth lord, उसके साथ है। और दूसरे साइड में आठवें घर में उनका को लॉर्ड। डी नाइन में अगर सेवेंथ लॉर्ड सिक्स्थ हाउस में चले गए तो सिचुएशनल सेपरेशन, एट्थ हाउस में चले गए तो डिवोर्स का केस तक दे देता है। लेकिन चूंकि डी वन यहां Denial दिखा रहा था, उसका कंफर्मेशन दिखाई दे रहा है कि इसके दोनों लॉर्ड अपने से एक घर पीछे और एक घर आगे गए हुए हैं, जो दोनों घर डी नाइन में मैरिज के लिए अच्छे नहीं होते हैं, six eight. This is how you need to take the confirmation. सिर्फ डी वन अगर दोनों का देखते तो आप डाउट में रहते कि हो सकता है इसकी शादी हो जाए, ये तो मैरिज का सस्टेनेंस है, तो ये शायद सस्टेन करा दे। उसमें भी आप कर सकते हैं कि अगर जेरी ब्राउन का देखेंगे तो जो एक्सचेंज है, सैटर्न सेवेंथ लॉर्ड होके एट्थ में आए हैं, मतलब सेवेंथ को सस्टेन करना चाहते हैं, सस्टेनेंस हाउस में आ गए, तो चूंकि उनका अपना घर है। लेकिन अगर यहां पे अगर सुसान के केस में आप देखेंगे तो यहां ठीक है जुपिटर भी आए हैं सस्टेन कराने के लिए, लेकिन एट्थ लॉर्ड एट्थ में बैठे हुए हैं सैटर्न, who is not interested, क्योंकि वहां पे वो दो घरों के मालिक थे, यहाँ सिर्फ इस दो घरों के मालिक है, उनको इंटरेस्ट नहीं है उसमें। लेकिन फिर भी कंफर्मेशन के लिए जब आप डी नाइन में जाते हैं तो आपको एग्जैक्ट पता चलता है कि Denial है या Delay है। और उसी तरह करियर का कुछ पता करना हो तो डी टेन में जाइए, बच्चों का पता करना हो डी सेवन में जाइए, डी फोर देखिए, डी सिक्सटीन देखिए। जब आप गाड़ी, घर, विदेश सब कुछ देखना चाहते हैं, पेरेंट्स, डी ट्वेल्व देखिए, बीमारी देखना है डी थर्टी देखिए, डी ट्वेंटी फोर देखिए पढ़ाई लिखाई के लिए। इसी में मैं जस्ट, जस्ट टू एक्सप्लेन, जैसे केतु यहाँ पे है फॉर एग्जाम्पल, और यहाँ पे आपके मार्स और सैटर्न होते, अगेन फिर ये मुश्किल हो जाती है। मान लीजिए राहु आपके यहाँ पे है इलेवेंथ हाउस में, सैटर्न यहाँ है, मार्स यहाँ है, तो कहेंगे कि यार मार्स की दृष्टि सैटर्न पे है, सैटर्न की दृष्टि मार्स पे है, राहु ट्राइन में है, तो दो ही हुआ ना सेवेंथ पे, मान लीजिए तीन हुआ, इससे कोई कनेक्शन नहीं बैठ रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये सेवेंथ लॉर्ड है मार्स, तो आप राहु की दृष्टि देखेंगे तो राहु की जो ग्यारहवीं दृष्टि है वो मार्स पे पड़ रही है। सो जस्ट टू कंक्लूड, हम लोगों ने जो आज देखा, राहु केतु मार्स सैट, सैटर्न, चार में से अगर तीन, Rahu Saturn Mars, Ketu Saturn Mars, अगर ये तीन सेवेंथ लॉर्ड या सेवेंथ हाउस से कनेक्शन दिखा रहे तो delay for sure, denial 99%। To make it 100% go to D9, look at seventh house, sixth house, eighth house, seventh lord placement, पाप कर्तरी एंड ऑल दोज थिंग्स। उम्मीद करता हूं कि आपको क्लियर हुआ होगा कि मैरिज का Delay और Denial कैसे देखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग टाइमिंग ऑफ इवेंट देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।